Assam. Assam भारत के सबसे तेजी से बढ़ते राज्यों में से एक बन गया है। यहाँ कुछ प्रमुख कारण हैं कि Assam ने हाल के वर्षों में महत्वपूर्ण वृद्धि क्यों देखी है। हाल के वर्षों में Assam की आर्थिक विकास दर में सुधार हुआ है और यह राज्य भारत में सबसे तेजी से विकास करने वाले राज्यों में से एक के रूप में उभरा है। हालाँकि इसकी विकास दर अभी भी भारत के कुछ अन्य प्रमुख राज्यों की तुलना में कम है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार Assam का सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी 2019 से 20 में 7.6 परसेंट की दर से बढ़ा, जो इसी अवधि के लिए 4.2 परसेंट की राष्ट्रीय विकास दर से अधिक है। हालाँकि यह विकास दर भारत के कुछ प्रमुख राज्यों जैसे गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु से कम है, जो क्रमशः सात दशमलव आठ परसेंट, सात दशमलव पाँच परसेंट और सात दशमलव नौ परसेंट की दर से बढ़ी है। Assam पूर्वोत्तर भारत में स्थित एक राज्य है, जो अपनी विविध संस्कृति, प्राकृतिक सुंदरता और समृद्ध इतिहास के लिए जाना जाता है। राज्य विभिन्न प्रकार के जातीय समूहों का घर है, प्रत्येक अपनी अनूठी परंपराओं और रीति-रिवाजों के साथ। Assam अपने चाय बागानों, रेशम उद्योग और वन्यजीव अभयारण्यों के लिए प्रसिद्ध है। इसमें काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान सहित कई राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभयारण्य हैं, जो एक सींग वाले गैंडों का घर है। ब्रह्मपुत्र नदी राज्य से होकर बहती है और Assam के लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जीवन रेखा है। राज्य ने हाल के वर्षों में महत्वपूर्ण आर्थिक विकास किया है और भविष्य में इसकी अर्थव्यवस्था के बढ़ने की उम्मीद है। सरकार की नीतियों, बुनियादी ढांचे के विकास और आर्थिक विविधीकरण सहित कारकों के संयोजन के कारण Assam हाल के वर्षों में भारत में सबसे तेजी से विकसित होने वाले राज्यों में से एक के रूप में उभरा है। राज्य दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिण एशिया के चौराहे पर स्थित है, जो इसे व्यापार और वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बनाता है। सरकार बांग्लादेश और भूटान जैसे पड़ोसी देशों के साथ व्यापार को बढ़ावा देकर इस लाभ का लाभ उठाने के लिए काम कर रही है। इससे अधिक निवेश आकर्षित करने और राज्य में व्यापार के नए अवसर पैदा करने में मदद मिली है। सरकार की पहल Assam सरकार ने राज्य में आर्थिक विकास और विकास को बढ़ावा देने के लिए कई पहलें लागू की हैं।
इनमें से कुछ पहलों में Assam स्टार्टअप नीति शामिल है, जिसका उद्देश्य राज्य में उद्यमशीलता और नवाचार को बढ़ावा देना है, और Assam औद्योगिक और निवेश नीति, जो विभिन्न क्षेत्रों में निवेश को आकर्षित करने के लिए कई प्रोत्साहन और सब्सिडी प्रदान करती है। Assam ने हाल के वर्षों में बुनियादी ढांचे के विकास में महत्वपूर्ण निवेश किया है, जिसमें नए राजमार्गों, रेलवे और हवाई अड्डों का निर्माण शामिल है। इन सुधारों ने राज्य को देश के अन्य हिस्सों से जोड़ने और परिवहन और रसद की दक्षता में सुधार करने में मदद की है। Assam ने हाल के वर्षों में विशेष रूप से तेल और गैस, कृषि और पर्यटन के क्षेत्रों में विदेशी निवेश में उल्लेखनीय वृद्धि देखी है। राज्य सरकार ने टैक्स ब्रेक और सुव्यवस्थित नौकरशाही प्रक्रियाओं जैसे प्रोत्साहन देकर विदेशी निवेशकों को आकर्षित करने के लिए सक्रिय रूप से काम किया है। Assam अपने प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों जैसे तेल, गैस, कोयला, चाय और बांस के लिए जाना जाता है। राज्य ने आर्थिक विकास और विकास को चलाने के लिए इन उद्योगों को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित किया है। कुल मिलाकर बेहतर बुनियादी ढांचे, कृषि और औद्योगिकरण पर ध्यान केंद्रित करने और सरकारी नीतियों और सुधारों के संयोजन ने Assam को भारत में सबसे तेजी से विकास करने वाले राज्यों में से एक बनाने में मदद की है। हालाँकि अभी भी ऐसी चुनौतियाँ हैं जिन्हें राज्य को संबोधित करने की आवश्यकता है, जिसमें शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा की गुणवत्ता में सुधार करना, पर्यावरणीय मुद्दों को संबोधित करना और सामाजिक समावेश और लैंगिक समानता को बढ़ावा देना शामिल है। अगर आपको लगता है कि यह ज्ञानवर्धक वीडियो है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। हम जानकारी एकत्र करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं और आपके समर्थन ने हमें इस तरह के सूचनात्मक वीडियो देने के लिए प्रेरित करता है। धन्यवाद।